टाइप सी कनेक्टर जो होता है वो आपको दिखने में कुछ इस टाइप का दिखता है कि इसके अंदर हम देखे तो यहां से एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, हाट, नो, दस, ग्यारा और बारा यानि कि बारा दुने 24 फीन है लेकिन इसके अंदर एक्चुल में 12 फीन होती है वो alternate होती है यानि कि यह वाली जो पहली है उपर वाली तो यह लास्ट वाली पहली के बराबर होगी यानि कि यह पहली यह पहली दोनों सेम होगी यह वाली पहली और यह वाली पहली यह दोनों सेम होगी तो इस तरह से यह alternate होती है यहां से यह दूसरी है तो यह वा कूछ ही सिट आप को देखने को मिलता है अब हम देखते हैं के उसके अंदर और सी पीने है यानि के योईएसी जो कर्लाइब होता है उसके चो जो शुषी मिला के जैहानि के यह बारा पिने कैसे है तो उसको समझानलेटे तो यह और यहां पर आप देखिएंगे तो यह ग्रांड-ग्रांड यानि तरफ सेख्रांड चोटा वी बस बहसी है निए पे यहां पर ऐसे देखा जाए तो दो यहां पर पी न दी गई है उसके, लाइग CC1 एक यह आपको नया देखने को मिलेगा और CC2 यह CC1, CC2 क्या है कि यह एक charging connect का indication है यानि कि यह charging आपका जो cable है वो connect हुआ है उसका एक information है जो के charging IC को दिया दाता है जो के हम diagram के अंदर आगे समझेगे कि यह क्या काम है इसके लबा SBU1 और 2 यह दो पिन है जो के ID की line है जैसे तो यह SBU2 है जो के ID की pin है और RXTX का जो pin है यह actual में जैसे कोई phone के अंदर हम देखते है कि यह connector जो होता है type C connector उसके अंदर हम ADMI cable को भी लगा सकते है और उसको TV में हम देख सकते है अगर उस phone के अंदर function दिया गया है तो यानि कि यह data receiving और transmitting के लिए यहाँ पे एक option दिया गया होता है जो के direct CPU से connected होता है और उसमें हम जैसे मैं आपको बताया कि अगर कोई phone के अंदर यह function रखा गया है तो यह function वहाँ पे काम करता है कि उसके अंदर आप दूसरा cable लगा के आप उसको कर सकते हो तो यह जो है यह type C का function है तो इतनी पहला हर्पी ने इसके अंदर ह होती है और सब वैसे हम लोग ने पहले देखी हुई है थोड़ा बहुत नाम में difference है और 65 और 66 यह दो पीनों पे से हमारा वीबस जो है वो यहां से आउट हो रहा है तो यह पीन हमने देख लेते हैं कहां आगे जाती है लेकिन उससे पहले कुछ चीज और देख लेते हैं ज यह वाला जो लाइन है वह आपकी charging IC को मिलता है तो यह मैं आपको दिखा दूंगा जब हम charging IC पे पहुंचेंगे तब क्योंकि इसके अंदर कोई connection नहीं होता है यानि के कोई इसके अंदर कोई component नहीं होता है यह direct line होती है इसके लाए SBU12 है जो एक ID का line है जो यहां से जा र पॉलावा यहां पर आप देखोगे तो एक line यहां पर लिखी हुई है जहां पर लिखा है water detection यह वाली जो line है यह water detection की जो लाइन है ये भी हमारी charging IC के अंदर जाती है जो के इसके अंदर एक यहाँ पे diode रखा गया है और एक यहाँ पर रखा गया है register तो basically यह क्या काम करती है इसको हम समझ लेते हैं के जनरली हमारे phone के अंदर जब liquid damage होता है यानि के phone जब हमारा कोई उसको पानी वगयरा लगता है यानि कैसी कोई भी condition के अंदर तो सबसे पहला जो उसका effect होता है वो charging connector के होता है तो यानि के जब charging socket की जो line है हमारी वो line के उपर यहाँ पर एक register रखा होता है और यह line जो होत पानी लगेगा तो इसका जो resistance है उसमें difference आएगा क्योंकि यह basically क्या होता है कि जब पानी लगता है तो यह वाली जो line होती है वो short होती है और यह short होती है तो यहाँ पर इसका जो resistance है वो उसको sense करता है charging IC और उसको पता दल जाता है कि आपके socket पे पानी लगा हुआ है यानि भी गई है कई बार के वहां पर आपको liquid detection या monster detection ऐसी एक error देखने को मिलती है और जिसके वाज़ा से आपका जो phone होता है वो यह supply जो है वो basically जाती है charging IC के अंदर और charging IC जब यह detection लेता है यानि कि आपका पर पानी लगा हुआ है ऐसा detection जब वो लेगा तो DC to DC जो MOSFET है उसको बन करा देगा इनिक ऐसी condition के अंदर आपका phone जो है वो बंद हो जाएगा और अगर आप उसको on करने की कोशिश करोगे तो वहां पर monster detection करके एक error शो करता है जो के आपका पानी लगा हुआ है ऐसा आपको information देगा हो पर वो phone आपका on नहीं होगा बंद हो जाएगा तो यह ए error शो करता है तो यह एक पिन नहीं है जो अभी तक के phone में हम लोग ने नहीं देखी है तो यह एक नहीं चीज है सेम वही काम है कोई फरक नहीं है सिर्फ नाम का फरक है बाकि सेम टू सेम लाइन है कि जो हमारी supply निकलती है switching supply उसी में से एक supply वीबैट सिस्टम के लिए दी गई है यानि कि VPS supply दी गई है और वही supply वापिस दी गई है इस IC के अदर ताकि यह charging के लिए यहां से voltage आउट करा सके तो इसको हम देखते है तो यहां से हमारा जो यह supply इन हुआ है वो charging आउट के जरीए यहां से बाहर निकलेगा जो के यहां पर चार पांच पीनों पर यानि कि ज्यादा है एक दो तीन चार पांच छे चे पीनों से यह voltage निकला है जो के C1, C2, C3, D1, D2, D3 यह 6 पीने है जहां से यह battery voltage हमारा output हुआ है और उसके अंदर हमने देखाती है यहां पे एक, दो, तीन यह capacitor लगए है एक लगा है register और फिर यह line जो गई है हमारी यह battery connector के उपर गई है और हमने यहां पे एक और देखा था कि V battery का जो हमारा line था उसके अंदर हमने देखा था एक divider circuit बनी हुई थी और यह supply जो है यह गई थी ADC पे यानि कि CPU के अंदर जहां पे ADC circuit लगा होता है यानि analog to digital converter circuit एक जो होता है जो आपकी बैटरी के voltage को यानि यही वाला जो आपका बैटरी का voltage है उसको वो sense करेगी और उस हिसाब से वो आपको बैटरी का जो measurement है वो display पे कराएगी य यह fuel gauge वाला लाइन हुआ तो इस तरह से यहाँ पे fuel gauge के लिए line दिया गया है इसके लाओ यहाँ पर हमने देखा था के battery regulator करके एक line दिया गया था बैटरी में से और यहाँ से यह line दिया गया था तो यह दो line यहाँ पे दी गई थी जो के आपकी battery को sense करने के लिए था ज्या यहाँ पे shorting के check करने के लिए यह line बनी हुई थी वीबस short तो यह वीबस short की जो line है यह मैंने आपको बताया था कि यह IC जो है यह आपके वीबस के shorting को check करती है कि कहीं उसमें shorting तो नहीं है क्यूंकि जब आप इसके अंदर कोई और device लगाते हो जैसे आपने C type connector है उसके अदर जैसे आप OTG लगाते हो या कोई phone के अंदर जैसे वहाँ पे HDMI cable का option होता है तो वो अगर आप insert करते हो तो यह shorting आपकी device को खराब कर सकती है उसके लिए यह यह चेक किया जाता है अगर यह shorting अगर इसमें मिलता है तो यह आपका OTG device है उसके option को disable कर देगी यानिके व आपका OTG